हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी michael jordan के बारे में। michael jordan का जन्म 17 फरवरी उन्नीस को न्यूयॉर्क में हुआ था। वह एक बहुत ही गरीब परिवार से थे। उनका एक छोटा सा घर था। वह शुरू से ही एक बड़ी सोच रखते थे और जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रयत्न करते थे। michael jordan एक बास्केटबॉल के खिलाड़ी हैं। michael jordan जब बच्चे थे तब उनके पिता ने उन्हें अपने पास बुलाया और कहा, बेटा ये एक कपड़ा है, ये कपड़ा मैं तुझे दे रहा हूँ, तू इसे एक रुपये में बेचकर कल मेरे पास आ। michael jordan अपने पिता की बात सुनकर सोचने लगे कि अब मैं इस बेकार से कपड़े को एक रुपये में कैसे बेचूं। उन्होंने उस कपड़े को सबसे पहले अच्छी तरह से धोया। उनके घर पर उस कपड़े पर प्रेस करने के लिए प्रेस नहीं थी, इस वजह से उन्होंने कुछ वजनदार चीज़ें उस कपड़े पर कुछ समय तक रख दी, जिस वजह से वह कपड़ा सीधा हो गया और दिखने में अच्छा लगने लगा। उसके बाद वह बाजार गए और उस कपड़े को बेचकर अगले ही दिन अपने पिता के सामने प्रस्तुत हुए। यह देख उनके पिता बहुत ही खुश हुए। कुछ समय बाद एक दिन फिर से michael jordan के पिता ने उन्हें बुलाया और कहा कि बेटा मैं तुझे कपड़ा दे रहा हूँ, इसे तू दस रुपये में बेच कर दिखा। यह बात सुनकर वह बहुत ही अचंभित हुए। वह सोचने लगे कि मेरे पिता मुझसे ऐसा क्यों कहते हैं। उन्होंने फिर भी अपने पापा से ज़्यादा कुछ नहीं पूछा। वह कपड़े को लेकर निकल गए। सबसे पहले उन्होंने उस कपड़े की अच्छी तरह धुलाई की और अपने एक दोस्त के पास ले जाकर उस पर मिक्की माउस का स्टिकर लगा दी, जिससे वह कपड़ा अच्छा लगने लगा और बाज़ार में ले जाकर बेचने का प्रयत्न किया। michael jordan ने बहुत ही अच्छे खेल की वजह से उनको बहुत से विश्वविद्यालयों से स्कॉलरशिप का ऑफर आया। बहुत सोचने के बाद michael jordan ने अपने घर के पास रहना पसंद किया और नॉर्थ कैरोलिना विश्वविद्यालय को चुना। पहले ही सीजन में उन्नीस सौ बिरासी में उन्होंने नॉर्थ कैरोलिना विश्वविद्यालय में अटलांटिक कोस्ट कॉन्फ्रेंस रूकी का अवार्ड जीता। उन्नीस सौ चौरासी में Michael Jordan United State Olympics basketball team का हिस्सा बने और कैलिफोर्निया में गोल्ड मेडल भी जीता। फिर वे नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन में शिकागो बुल्स टीम में चुने गए। michael jordan ने अपने करियर के nba टूर्नामेंट में शिकागो बुल्स और वाशिंगटन विज़ार्ड के लिए पंद्रह सीजन में लगातार खेले थे। जब michael jordan को शिकागो बुल्स बास्केटबॉल टीम में चुना गया तब वे टीम कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर रही थी, पर michael jordan की मेहनत से और अलग खेल के स्टाइल के कारण टीम की लोकप्रियता बढ़ने लगी। michael jordan को पहले ऑल स्टार टीम और बाद में उनको league rookie of the year award से नवाजा गया।
उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियासी सीज़न के समय michael jordan अपनी पैर की चोट के साथ वापस गेम में आए और उन्होंने पहले गेम में उनचास पॉइंट स्कोर किए बोस्टन सेल्टिक्स के खिलाफ और दूसरी गेम में तिरसठ पॉइंट स्कोर किए। इसके साथ michael jordan ने एक नया रिकॉर्ड बनाया, जिसे nba प्लेऑफ रिकॉर्ड कहा गया। nba के अनुसार Michael Jordan greatest all time best basketball player है। ओलंपिक करियर। जॉर्डन दो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता अमेरिकी बास्केटबॉल टीम में खेले। उन्नीस सौ बारह के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में मैजिक जॉनसन, लैरी बर्ड और डेविड रॉबिन्सन की स्क्वाड टीम के सदस्य बने, जिसे ड्रीम टीम का नाम दिया गया था। जॉर्डन ओलंपिक के सभी खेल शुरू करने वाले एकमात्र खिलाड़ी थे। जॉर्डन और साथी ड्रीम टीम के सदस्यों पैट्रिक एविंग और क्रिस मुलिन शौकिया और पेशेवर के रूप में ओलंपिक स्वर्ण जीतने वाले एकमात्र अमेरिकी पुरुषों की बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं। michael jordan का कार्यक्षेत्र। माइकल ने नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के ज़रिए दुनिया भर में बहुत नाम कमाया। माइकल का खेल करियर में एक वक्त ऐसा भी आया जब माइकल ने बास्केटबॉल से हटकर बेसबॉल में रुचि दिखाई, लेकिन फिर उन्होंने बास्केटबॉल को ही अपने व्यावसायिक खेल के तौर पर आगे बढ़ाया। उन्नीस सौ संतानवे से उन्नीस सौ अंठानवे में माइकल ने अपनी खेल से संन्यास ले लिया। इसके बाद भी वे वाशिंगटन विजार्ड टीम के ऑनर रहे, लेकिन ज़्यादा समय तक माइकल अपने आप को बास्केटबॉल से दूर नहीं रख पाए। 2001 में उन्होंने फिर से वाशिंगटन विजार्ड के लिए खेलना शुरू कर किया और लगातार दो वर्ष तक फिर इस टीम का हिस्सा रहे। अंत में 2003 में माइकल ने खेल को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। माइकल एक खिलाड़ी तो है ही, साथ ही वे एक सफल उद्यमी भी हैं। वे चार्लोट बॉबकैट्स नामक कंपनी के मालिक भी हैं। michael jordan का व्यक्तिगत जीवन एवं परिवार। माइकल ने दो शादियाँ की। माइकल ने पहली शादी सितंबर उन्नीस सौ नवासी में की। उनकी पहली पत्नी का नाम जुआनिता वनया था। माइकल और जुआनिता के तीन बच्चे हैं, जिनमें से दो लड़के मार्क्स जेम्स और जेफरी माइकल एवं एक लड़की जैस्मीन है, जिनके साथ उनका वैवाहिक जीवन सत्रह साल चला और 2006 में उनका तलाक हो गया। माइकल ने जुआनिता को तलाक के बदले सोलह सौ अठारह करोड़ डॉलर की राशि देनी पड़ी थी, जो सन 2006 तक का सबसे बड़ा तलाक हर्जाना था। माइकल ने दूसरी शादी 27 अप्रैल 2013 को क्यूबाई मॉडल युवती प्रियतो से की। मीडिया प्रसिद्ध व्यक्ति। जॉर्डन खेल के क्षेत्र में इतिहास के प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। उन्होंने Nike Coca Cola, Chevrolet, Gatorade, McDonald's, गेंद, पार्क, फ्रैंक्स, रेवेक, वीट्स, हेंस और एमसीआई जैसे ब्रांडों के लिए एक प्रमुख प्रवक्ता किया गया। नाइके ने उनके लिए एक सिग्नेचर जूते बनाए और उन्हें एयर जॉर्डन का नाम दिया। जून 2010 में जॉर्डन को फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार बीसवां सबसे तेजस्वी ख्याति का पद प्रदान किया गया था। शार्लोट बॉबकैट्स। माइकल जॉर्डन बहुमत रूप से शार्लोट बॉबकैट्स के मालिक थे। जॉर्डन को बास्केटबॉल खेल का पूरा अधिकार था। जॉर्डन की पिछली सफलता के बावजूद उन्होंने विपणन अभियानों में शामिल न होने का फैसला लिया था। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।